गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel histopath lab studies में। आज मैं आपको जो है एनाटमी एंड फिजियोलॉजी के बहुत ही महत्वपूर्ण पूछे जाने वाले क्वेश्चंस मैं आपको MCQS सॉल्व कराऊंगा। और ये केवल जो है आपके <clears throat> लैब टेक्नीशियंस के लिए नहीं है, ये पैरामेडिकल के सभी कैडर के लिए है, चाहे वो ओटी टेक्नीशियंस हो, रेडियोग्राफर हो या नर्सिंग हो, सारे पैरामेडिकल ग्रुप फाइव के अंतर्गत आने वाली सभी के लिए एनाटॉमी फिजियोलॉजी जो है कंपलसरी होती है। उसमें पूछे जाने वाले ये एक दो सिस्टम शायद मैंने छोड़े होंगे, बाकी प्रत्येक जो बॉडी सिस्टम्स हैं उनसे मैंने क्वेश्चंस बनाए हुए हैं और इसी टाइप के क्वेश्चन व्यापम पूछता है। सो मैं आपको वन बाई वन करके ये बताता हूँ। Question number one, the largest and strongest bone of the upper limb is the. अब देखिए पूछा गया है कि सबसे लंबी और सबसे मजबूत जो बोन होती है, लेकिन कहाँ, अपर लिम्ब में। तो अपर लिम्ब की आपको सारी बोन पता होनी चाहिए कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट कौन होती है, तो ए ह्यूमरस है ना। रेडियस भी यहाँ की है, हाथ की। स्कैपुला आपका जो एक्जिला है वहाँ पे है, क्लेविकल ये कॉलर बोन कहलाती है। एक क्वेश्चन से चार चार कंप्लीट हो रहे हैं। सेकेंड क्वेश्चन है the largest gland in the human body is. हमारे ह्यूमन बॉडी की सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड्स कौन सी पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर जो है वो है लिवर। पेनक्रियाज नहीं, ये भी एक ग्लैंड है, और थायराइड भी नहीं, और पिट्यूटरी, ये चारों ग्लैंड्स थी, उसमें से लिवर है। और लिवर दूसरा इस टाइप का भी आ सकता है कि हमारे बॉडी में इंटरनल जो है सबसे लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा है, तो वो लिवर है। और अगर आउटर आता है तो स्किन है। आप एक एक क्वेश्चन से चार चार क्वेश्चंस बनाइए। Question number three, which of the following ribs are termed as floating ribs. देखो ये पूछा है कि फ्लोटिंग रिब्स को आप कौन सी रिब्स को फ्लोटिंग रिब्स बोलेंगे। क्यों, रिब्स में क्या होती हैं, ट्वेल्व पेयर रिब्स होती हैं, और रिब्स में आपकी फ्लोटिंग रिब्स, फॉल्स रिब्स और ट्रू रिब्स रहती हैं। तो स्टार्टिंग की जो पांच रहती हैं, जहाँ से शुरुआत होती है, तो वो होती हैं ट्रू रिब्स। क्यों, क्योंकि वो स्टर्नम से जुड़ी हुई होती हैं। फॉल्स रिब्स नीचे की जो है फ्लोटिंग रिब्स मिला के सात होती हैं। क्यों, क्योंकि बीच में वो होता है कोस्टल्स कार्टिलेज रहते हैं, उनसे अटैच रहती हैं, इसलिए इनको फॉल्स रिब्स बोलते हैं। तो फ्लोटिंग रिब्स जो हमें तैरती हुई दिखाई देती हैं वो इलेवन और ट्वेल्व सबसे नीचे की, नियर the diaphragm. सो कुछ ये सही है। क्वेश्चन नंबर फोर आपका, the terminal part of the large intestine is called the. अब ये पूछा है टर्मिनल पार्ट, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन हो जाते हैं, वो लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट ही लगा के आ जाते हैं, मतलब जहाँ पे ख़त्म हो रही है लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन को जो है कोलोन भी बोलते हैं। तो सीकम नहीं, ये तो सीकम और इलियम के बीच का जंक्शन है। Anal canal, anal canal is a right answer. Pyloric canal ये भी नहीं है। सिग्माइड कोलन आपकी मुड़ी हुई होती है, आप बहुत बच्चे इस पे कंफ्यूज होते हैं, सिग्माइड कोलन लगाते तो आपको एनल कैनाल, क्यों, क्योंकि पूछा गया है terminal part. Question number five, in which part of the uterine tube does fertilization take place normally. और आपको उसमें हिंदी में भी दिया जाएगा, मैं वैसे <clears throat> describe करते हुए बताते जा रहा हूँ।
निम्न में से कौन सा ऐसा पार्ट है यूट्राइन ट्यूब? या यूट्राइन ट्यूब आप कंफ्यूज ना हो क्योंकि फैलोपियन ट्यूब को ही यूट्राइन ट्यूब बोला जाता है। तो does fertilization take place normally? Normally कहाँ पे फर्टिलाइजेशन होता है? ओवा और स्पर्मेटोजोआ का। तो ये याद रखना है आपको, ये चारों पार्ट जो है, तो इसके जो चार ऑप्शन हैं सभी जो है फैलोपियन ट्यूब के पार्ट हैं। पहली चीज़ तो आप ये समझ लें और ये जान लें कि सारे जो है यूट्राइन ट्यूब या फैलोपियन ट्यूब के पार्ट हैं। तो आपको ये भी पता चल गया, अगर क्वेश्चन घुमा के भी पूछता है कि निम्न में से फैलोपियन ट्यूब का कौन सा पार्ट है, तो आप याद रखिए इस्थमस भी है, एम्पुला भी है, फिम्ब्री भी है और इनफंडिबुलम भी है। तो इसका जो राइट आंसर है ये है एम्पुला। एम्पुला थोड़ा सा इनलार्जमेंट हिस्सा होता है किसी चीज़ का जहाँ पे ओवम और स्पर्मेटोजोआ का फर्टिलाइजेशन होता है। Then जैसे ही गैमीट बन जाता है वो इम्प्लांट हो जाता है बच्चादानी में, मतलब यूट्रस सर्विक्स में। तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही ज़रूरी है पढ़ना। और question number six, the silent area of brain is called. Brain का जो साइलेंट एरिया रहता है वो कौन सा होता है? तो ये इसका राइट आंसर है सेरिबेलम। पॉन्स उसके पीछे होता है, मेडुला उसके और पीछे होता है, सेरेब्रम हमारा सारा जो इंटेलिजेंस ये सारी चीज़ें होती हैं सबसे आगे का हिस्सा, जिसमें चार तरह के temporal bone, occipital bone, proximal, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। तो राइट आंसर जो है cerebellum. Question number seven, pulmonary arteries carries blood from which chamber of the heart. ये बच्चे बहुत गड़बड़ करके आते हैं, जबकि बहुत ही सिंपल है। हमारी बॉडी की दो ही चीज़ें अपवाद हैं, एक पल्मोनरी आर्टरी और एक पल्मोनरी वेन। बाकी आर्टरी का मतलब अच्छा ब्लड और वेन्स का मतलब बुरा ब्लड। बुरा ब्लड से मतलब है इम्प्योर ब्लड कैरी करना, आर्टरी अच्छा ब्लड से मतलब है ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करना। लेकिन ये अपवाद है पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन। आप समझ गए होंगे पल्मोनरी आर्टरी जो है कहाँ से ब्लड, किस हार्ट के किस चैम्बर से ब्लड जो है ले जाती है लंग्स में। अब चूंकि पल्मोनरी लगा है तो लंग्स में ले जाएगी, और जो पल्मोनरी वेन होगी वो लंग्स से शुद्ध ब्लड लाएगी। तो आपको याद रखना है इसका राइट जवाब जो है वो है राइट वेंट्रिकल। हमारे हार्ट को चार तरह से चैम्बर में बांटते हैं, राइट और पहले तो राइट और लेफ्ट। तो राइट में जो होगा right atrium, right ventricle, left में जो होगा लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। ये बड़े अच्छे से पढ़ना आप, क्योंकि ये पूछा जाएगा। और एक मेरा ये वीडियो भी अपलोड है, आप उसे प्लीज़ प्लीज़ देखें, अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो राइट आंसर है right ventricle. Question number eight, the functional unit of kidney is. Simple सी बात है ये तो, जो फंक्शनल यूनिट है किडनी की वो कौन सी है? तो right answer is nephron. Neuron बिल्कुल लगा के नहीं आना, ये ब्रेन की है। एल्वियोलाई आपको लंग्स में जो गैसेस का एक्सचेंज करते हैं वो, और लिम्फेटिक, तो ये लिम्फेटिक टिश्यू के अंतर्गत आने वाला।
Question number nine, which of the following is a first generation respiratory passage away. अब देखिए आप निम्न में से जो फर्स्ट जनरेशन है रेस्पिरेटरी पासेज का जो लंग्स में एंटर होती है वो कौन सा है? तो बच्चे नोज लगा के चले जाते। अरे भाई साहब नोज में थोड़ी ना कार्बन डाइऑक्साइड एक्सक्रीट आउट हो रही है और ऑक्सीजन, चलो मान लिया कि ऑक्सीजन आपका इनहेल कर रहे हैं हम, एक्सहेल नहीं कर रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड को, पर ये पूछा गया है कि जो रेस्पिरेटरी पासेज अवे है वो कौन सा है? तो आपको याद रखना है bronchi. Bronchi is a right answer. Alveoli तो गैसेस का एक्सचेंज करता है, ट्रैकिया एक विंड पाइप होता है जो रास्ता देता है किसी चीज़ को लाना और ले जाना, तो राइट आंसर आपका bronchi. Question number ten, which of the below, question number ten, which of the below process does deglutition indicates. तो मैंने जब ये चैप्टर पढ़ाया था तो हमने बच्चों को बताया था कि डिग्लूटिशन को ही स्वॉलोइंग बोलते हैं, इसका मतलब होता है निगलना। तो यही पूछ रहा है कि इंडिकेट मतलब निम्न में से जो प्रोसेस है डिग्लूटिनेशन की उसको क्या इंडिकेट करेंगे? Swallowing right answer. Digestion तो पाचन करना, डिफेक्शन मतलब स्टूल को बाहर करना सीधे सा, च्यूइंग मतलब किसी चीज़ को चबाना। तो राइट आंसर जो है डिग्लूटिनेशन इंडिकेट का स्वॉलोइंग है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, corpus luteum is secreted by, ये आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम में से है, बहुत ही। Question number eleven, eleven sorry, corpus luteum is secreted by, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। कॉर्पस ल्यूटियम जो है क्या सीक्रेट करता है, उसके द्वारा क्या सीक्रेशन होता है, तो इसका रा, राइट आंसर जो है प्रोजेस्ट्रॉन है। अब बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है ऑस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन में, ये तो है ही नहीं। वैसोप्रेसिन जो हमारा पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड्स होती है वो दो तरह के हार्मोन सीक्रेट करती है, एक वैसोप्रेसिन है और दूसरा ऑक्सीटोसिन है। अब ऑस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन सवाल इसका उठता है, तो ये भी क्या करती है, ओवरी से सीक्रेशन होता है। तो आपको याद रखना है कि ओवरी के ही अंदर अगर हम जाएंगे तो हमें दो तरह की सेल, दो तरह की चीज़ें मिलेंगी, एक होगा ग्रेफियन फॉलिकल्स, ठीक है, और दूसरा होगा हमारा कॉर्पस ल्यूटियम। तो कॉर्पस ल्यूटियम आप हमेशा याद रखें कि ग्राफियन फॉलिकल्स क्या करता है, ओस्ट्रोजन्स को सीक्रेशन करता है, क्यों, और दूसरा प्रोजेस्ट्रॉन जो है कॉर्पस ल्यूटियम जो होगी वो प्रोजेस्ट्रॉन को सीक्रेट करेगी। ये बिल्कुल आप या तो एक टिक बना लीजिए, जैसे सीपीएल सभी ने लेबोरेटरी में काम किया है, तो कॉर्पस ल्यूटियम प्रोजेस्ट्रॉन को कर रही है, और ये ओजीएफ बना लो तो जो ऑस्ट्रोजन है वो ग्राफियन फॉलिकल्स सीक्रेट करेगी। अब क्वेश्चन नंबर बारह, which connective tissue has a tough, tough मतलब कठोर, gelatinous, gelatinous and elastic matrix, elastic matrix से बना हुआ होगा, उसको क्या बोलेंगे? तो इलास्टिक फॉर्म्ड ऑफ कॉन्ड्रिन्स। अब एलिमिनेट कीजिए, अगर आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, चारों एक जैसे लग रहे हैं, तो आप एलिमिनेट कर दीजिए। जैसे इलास्टिक फाइबर्स या इलास्टिक टिश्यू नहीं होगा, एडिपो टिश्यू फैट टिश्यू कहलाते हैं, एरियोलर टिश्यू जो है लूज कनेक्टिव टिश्यू कहलाते हैं। तो अब बचा क्या? कार्टिलेज। क्वेश्चन नंबर तेरह, lower five rib, lower five ribs which are attached to the sternum indirectly is called. देखो अभी मैंने पहले समझाया था आपको क्वेश्चंस में कि कैसे कैसे रिब्स अटैच रहती हैं, क्या बोलते क्या नहीं बोलते, तो आपको समझ में आया होगा। जो स्टर्नम से इनडायरेक्टली अटैच्ड हैं उन रिब्स को आप क्या बोलते हैं? तो मैंने आपको बताया था कि ट्रू रिब नहीं हो सकती, क्यों? ट्रू रिब्स जो है डायरेक्ट अटैच्ड हैं। फ्लोटिंग रिब्स सबसे नीचे की हैं, तो ये होंगी फाल्स रिब्स। स्पेसिफिक नाम दिया है, अगर नाम नहीं दिया होता तो फिर आपका, अ, सात की सात रिब्स हो जाती, तो इसका राइट आंसर है false ribs. Question number fourteen, which fluid is formed by the passage of substance from blood capillary into tissue spaces. ये पूछ रहा है कि जो ब्लड कैपिलरी से टिश्यू पासेस होता है और टिश्यू, टिश्यू स्पेसेस में चला जाता है, उसको निम्न में से क्या बोलेंगे या क्या बनेगा, उस फ्लूइड को क्या नाम देंगे? तो ब्लड नहीं, सीधा सीधा ब्लड है। टिश्यू फ्लूइड तो पूछ ही रहा है वो, सी एस एफ नहीं है। ये कंप्लीट इसका आंसर जो है वो लिम्फ है। ये बहुत सारे बच्चों ने गलत किया था मेरे यहाँ। Question number fifteen, heart is supplied by which nerve. Heart में कौन सी नर्व सप्लाई होती हैं? तो आप सबको पता होना चाहिए कि वेगस नर्व भी होती हैं, सिम्पैथेटिक नर्व भी होती हैं। तो इसका राइट आंसर है D, both. Question number sixteen, exchange of gases takes place in which part of the respiratory system. मैंने कोशिश की है कि हर एक सिस्टम से एक ना एक क्वेश्चन इसमें किया जाए ताकि आपकी एबिलिटी पता चले कि आप कितनी स्टडी कर रहे हैं और आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड कैसा है। तो प्लीज़ आप मेरे आंसर बताने से पहले अगर सॉल्व करना चाहो तो आप कर सकते हो। तो ये पूछा है कि रेस्पिरेटरी सिस्टम में निम्न में से कौन सा पार्ट जो है गैसेस का आदान प्रदान करता है। तो इसमें आपको किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसका राइट आंसर है एल्वियोलाई। एल्वियोलाई ही गैस का ऑक्सीजन को इनहेल करती है और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करती है। Question number seventeen, bunch of capillaries in Malpighian body is called. जो मेल्फीजियन बॉडी में बंच ऑफ कैपिलरी का बहुत सारा बंच पाया जाता है उसको आप क्या बोलेंगे?
तो बहुत बच्चे कर के आ जाते हैं बोमन्स कैप्सूल, नहीं, उसको हम ग्लोमेरुलस बोलते हैं। ये एलिमिनेट करना है, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल एलिमिनेट करना है, डिजिटल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल जो है वो भी एलिमिनेट करना है, मतलब आपको इसमें से ग्लोमेरुलस ही राइट आंसर है। Question number 18, product of digested food in the stomach is called. मतलब जो हमारे स्टमक में पहुंचा, जब तक मुंह में था या मुंह के अलावा जब तक ईसोफेगस में था वो बोलस के रूप में था, अब कहाँ पहुंच, पहुंच गया, स्टमक में पहुंचा, ठीक है, बोलस के रूप में पहुंचा, लेकिन क्या है, product of digested food, digested food बोल रहा है वो, पार्शियली जो डाइजेशन होता है हमारे स्टमक में वो पूछा जा रहा है, तो उसको आप क्या बोलेंगे। गैस्ट्रिक जूस तो जो है स्टमक का ही पार्ट है, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के द्वारा सिक्रेशन होता है, तो राइट आंसर is कायम। ये आप बिल्कुल आप सारी चीज़ें कर सकते हैं, आपको पता होती हैं चीज़ें, लेकिन आप क्या करते हैं, सिली मिस्टेक्स करते हैं, चारों ऑप्शन एक जैसे आ जाते हैं, जल्दी जल्दी में घबरा। इत्मीनान से पढ़ें, इत्मीनान से आप जो है आंसर को अच्छे से रीड करें, इवन क्वेश्चन को तो करें ही करें, आंसर को भी पढ़ें कि बोल क्या रहा है, आप 100% आप सिलेक्शन होगा आपका। 19, chief cells and oxyphil cells are present in which type of endocrine glands. Endocrine glands में जो है दो तरह की सेल्स होती हैं, एक चीफ सेल, एक ऑक्सीफिल सेल्स। तो प्रेजेंट कौन सी, अ, ग्लैंड्स में होती हैं? अब इसमें बच्चों को सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूजन होगा वो होगा पेनक्रियाज में और पैराथायराइड ग्लैंड्स में। आपका कन्फ्यूजन कैसे दूर करेंगे मैं अभी कर देता हूँ। एड्रिनल ग्लैंड तो है नहीं, ये क्यों कहाँ पाई जा रही है, किडनी के ऊपर। पिट्यूटरी ग्लैंड्स जो है कॉमन रूप से है, एंटीरियर पिट्यूटरी और पोस्टीरियर पिट्यूटरी। एंटीरियर पिट्यूटरी 5 या 6 तरह के हार्मोन सीक्रेट करती है, और जो पोस्टीरियर होती है वो आपके दो तरह के हार्मोन सीक्रेट करती है, और ये कहाँ पाई जाती है, हाइपोथैलेमस के जो सेला टर्सिका होता है वहाँ पे एक पाई जाती है, वहाँ पे जो होलो स्ट्रक्चर्स होता है। तो अब आपको ये देखना है कि पैराथायराइड सही है पेनक्रियाज, तो आपको इसकी चीज़, चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। चीफ सेल्स और ऑक्सीफिल सेल्स जो होगी वो पैराथायराइड ग्लैंड्स में ही होगी। अब पेनक्रियाज में आपको देखना है कि इसमें क्या होती हैं, एक्सोक्राइन सेल्स होती हैं, एसनी होती हैं, एसनी जो लैंगरहैंस और आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस होती हैं, जो अल्फा और बीटा सेल्स को वहाँ से सीक्रेशन होता है इंसुलिन और ग्लूकागोन का। सो आपको पैराथायराइड ही करके आना है। ये भी बहुत कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन था। Question number 20, testis in male is enclose in sac called. ये पूछा है टेस्टिस जो मेल में होता है वो किससे इन, सेक टाइप का होता है, उसमें इनक्लोज रहता है। <clears throat> सेक जो है हम बहुत जगह यूज कर सकते हैं, जैसे कि, अ, स्टमक में, जैसे कि आपका गॉल ब्लाडर है, मतलब एक संरचना ऐसी है कि जो कहीं कोई चीज़ पाउच नुमा संरचना है, कोई चीज़ रिसीव करती है। सो टेस्टिस पूछा गया है मेल के कहाँ इनक्लोज होता है चारों में से। ये मैंने आपको बहुत ही सिंपल क्वेश्चन डाला था, इसमें आप अगर ब्लड वेसल्स की लेयर्स जानते हो तो आप कोई भी कर सकता है उसका। अब एलिमिनेट करना है, अगर क्वेश्चन नहीं भी समझ में आ रहा है तो आपको पता है कि ट्यूनिका इंटिमा जो है ब्लड वेसल्स की इंटरनल लेयर है, ट्यूनिका मीडिया बीच की है, और ट्यूनिका एडवेंटिशिया सबसे सुपरफिशियल लेयर है किसकी, ब्लड वेसल्स की, मतलब वेन की, आर्टरी की। तो इसका राइट आंसर अपने आप ही ट्यूनिका वेजाइनलिस हो जाएगा। Question number 21, which enzyme converts, question number 21, which enzyme converts fat into glycerol and fatty acids. कौन सा एंजाइम फैट को कन्वर्ट करता है ग्लिसरॉल और फैटी एसिड्स में? आप सबको पता है लाइपेज, लाइपेज मतलब लिपिड से कोरिलेट कर लो आप। तो अब इसमें क्या दिया है कि लाइपेज, ट्रिप्सिन, सुक्रेज और बोथ। तो आप दिमाग लगा लीजिए कि लाइपेज भी और ट्रिप्सिन भी, मतलब answer D. Question number 22, digestive enzyme pepsinogen, rennin and lipase present in. जो डाइजेस्टिव एंजाइम है पेप्सिन या पेप्सिनोजिन, रेनिन और लाइपेज कहाँ प्रेजेंट होते हैं? तो ये इसका राइट आंसर जो है स्टोमक, ना तो ब्लड है और सलाइवा, सलाइवा में जो है टाइलिन होता है, सेलिवरी एमाइलेज होता है, इंटेस्टाइनल जो जूस होता है उसमें आप ट्रिप्सिन होता है, एरेप्सिन होता है, एंटेरोकाइनेज होता है। तो स्टमक राइट आंसर है। सो थैंक यू फ्रेंड्स, और ये आप मेरा वीडियो ज़रूर ज़रूर देखें। इसमें से 4 या 5 क्वेश्चंस 100% पूछे जा सकते हैं, बस तरीका अलग हो सकता है घुमाने का उसका। और अब से मेरे जो चैनल का नाम होगा वो होगा पैरामेडिकल एजुकेशन बाय कमोद सिंह। वो इसलिए कि बहुत सारा मटेरियल जो हम हर एक पैरामेडिकल कैडर के लिए प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे कि ये और anatomy physiology. So please please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि ऐसे अपडेटेड वीडियो आपको प्राप्त होते रहें। Thank you.